एक बोरी खाद की चाह में सुबह से ही शेरघाटी के व्यापार मंडल गोदाम पर जुटी है किसानों की भारी भीड़। धान के खेत में डालने के लिए एक बोरी खाद की चाह में गुरुवार की सुबह पौ फटने के साथ ही शेरघाटी के व्यापार मंडल के गोदाम में शेरघाटी के विभिन्न गांवों से आए किसानों की भीड़ जुट गई। स्थानीय कृषि समन्वयक मनोरंजन कुमार के मुताबिक 1500 बोरी खाद व्यापार मंडल के गोदाम में लाई गई है। उन्होंने बताया कि किसानों की भारी भीड़ जुट जाने के कारण खाद वितरण के लिए पुलिस को बुलाना पड़ा है। किसानों के आधार कार्ड देखकर उन्हें नियंत्रित मूल्य पर एक दो बोरी खाद उपलब्ध कराई जानी है। धान रोपने के 22-25 दिन बाद खेत में खाद डालने की जरूरत होती है। खाद की किल्लत के कारण कई किसानों ने धान रोपने के डेढ़ महीने बाद तक खेत में खाद नहीं डाली है। समय पर खाद नहीं डाले जाने के कारण उपज के प्रभावित होने की भी आशंका है। कृषि अधिकारियों के मुताबिक बढ़िया बारिश के कारण इस वर्ष शेरघाटी प्रखंड में 4300 हेक्टेयर जमीन में धान की रोपाई की गई है। बर्मा गांव के किसान अमित कुमार ने बताया कि उन्होंने चार बीघे जमीन में धान की खेती की है। डेढ़ महीने पूर्व धान की रोपाई की गई थी, मगर अब तक खेत में खाद नहीं डाली गई है। पिछले हफ्ते काला बाजार से एक बोरी खाद खरीद कर उन्होंने कुछ खेत में खाद डाली थी। धान की बाकी बचे खेत में डालने के लिए खाद नहीं मिल रही है। गुरुवार को व्यापार मंडल के गोदाम के पास जुटी किसानों की भारी भीड़ देखकर वह वापस घर चला आया।